हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं रमाकांत पटेल और आप देख रहे हैं SCIENCE ZONE ACADEMY Chhindwara. Students, आज हम आपसे बात करने वाले हैं MPPAT, PVFT, DAHET, PPT, GNT और स्टूडेंट्स आपका PNST एग्जाम के बारे में। तो जी हाँ स्टूडेंट्स, एक नोटिस आया हुआ है स्टूडेंट्स पेपर की कटिंग के रूप में। तो स्टूडेंट्स कृषि विश्वविद्यालय इस शिक्षण सत्र से स्टार्टअप की ट्रेनिंग भी दिए, देगा स्टूडेंट्स साथ ही साथ में। और स्टूडेंट्स जो डीन है हमारे विश्वविद्यालय के तोमर साहब, तो स्टूडेंट्स इन्होंने कहा है कि स्टूडेंट्स प्री एग्रीकल्चर टेस्ट का आयोजन किया जाएगा जुलाई में। जी हाँ स्टूडेंट्स, जुलाई में आपके एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे। तो स्टूडेंट्स जुलाई में एप्लीकेशन फॉर्म पीएटी के आ जाएंगे स्टूडेंट्स। तो पेपर पक्का है स्टूडेंट्स की आपके अगस्त के लास्ट में, या स्टूडेंट्स जो लास्ट डेट थी स्टूडेंट्स आपकी 5 सितंबर, जी स्टूडेंट्स 5 सितंबर तक कराए जा सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आपका फिर पीवीटी का जो एग्जाम है स्टूडेंट्स वो आपका कब होगा, ठीक है, PVFT का एग्जाम स्टूडेंट्स आपका, या स्टूडेंट्स आपका PNST का एग्जाम स्टूडेंट्स, या स्टूडेंट्स आपके DAHET के एग्जाम। तो स्टूडेंट्स ये जो एग्जाम है ये आपके सबसे पहले कराए जाते हैं। GNT का एग्जाम स्टूडेंट्स आपका हो गया स्टूडेंट्स, ये एग्जाम सबसे पहले कराए जाएंगे। फिर तो स्टूडेंट्स सबसे लास्ट में आपका जो पेपर होगा स्टूडेंट्स वो होगा MPPAT का। इनके सबसे लास्ट में होता है स्टूडेंट्स MPPAT का पेपर। तो स्टूडेंट्स ये पेपर सबसे पहले कंडक्ट कराए जाएंगे। तो स्टूडेंट्स आपके अगस्त के लास्ट में स्टूडेंट्स सभी पेपर स्टूडेंट्स कंडक्ट करा लिए जाएंगे और MPPAT का जो पेपर स्टूडेंट्स इनके लास्ट में, मतलब अगस्त के सबसे लास्ट में या स्टूडेंट्स आपके सितंबर के फर्स्ट वीक में ये सभी पेपर हो जाएंगे। तो स्टूडेंट्स ये ऐसा यहाँ पर कहा जा रहा है। तो स्टूडेंट्स पहले होगा ICAR का पेपर। तो स्टूडेंट्स ICAR में यदि मान चलो स्टूडेंट्स पंद्रह परसेंट सीटें जो है स्टूडेंट्स कॉलेज की, यदि स्टूडेंट्स किसी कॉलेज में यदि सौ सीटें हैं तो स्टूडेंट्स सौ सीटों में, ठीक है, पंद्रह सीटें स्टूडेंट्स किसकी होगी, तो सर 85 सीटें किसके लिए होंगी, MPPAT के लिए होंगी। तो पंद्रह सीटें किसके लिए होंगी, ICAR के लिए होंगी। तो स्टूडेंट्स ICAR के थ्रू पहले कॉलेज की सीटें भरी जाती है, फिर सीटें स्टूडेंट्स आपकी MPPAT के लिए भरी जाएंगी। बोले सर वैसे स्टूडेंट्स आपका नीट का पेपर पहले होता है स्टूडेंट्स, नीट के पेपर के थ्रू स्टूडेंट्स पहले बच्चों को कॉलेज मिल जाते हैं, उसके बाद में स्टूडेंट्स PVFT का पेपर होता है, PNST का पेपर होता है और GNT का पेपर होता है। तो स्टूडेंट्स अभी आप वेट कीजिए, आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है स्टूडेंट्स जुलाई के लास्ट तक में आ जाएगा सभी एग्जाम का। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपके जो कुछ पेपर हैं, जो लगभग सभी पेपर हैं, ये स्टूडेंट्स आपके अगस्त के लास्ट में हो जाएंगे। वहीं पर स्टूडेंट्स MPPAT का जो पेपर है वो अगस्त के सबसे लास्ट वाले वीक में स्टूडेंट्स, या तो आप सितंबर पकड़ के चलो स्टूडेंट्स 5 सितंबर, इससे पहले भी पेपर एक बार हो चुका है, तो स्टूडेंट्स उसी डेट के आसपास में आपका पेपर यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। अब स्टूडेंट्स यदि हम बात करें यहाँ पर कोर्स की, तो स्टूडेंट्स आप कोर्स यदि चाहें तो स्टूडेंट्स आप यहाँ पर टू एंड हाफ मंथ या स्टूडेंट्स 2 महीने या स्टूडेंट्स 2.5 महीने में आसानी से तैयारी कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स मंथ की कोचिंग नहीं होती है, आप कहीं भी कोचिंग करिएगा, ठीक है, कि सर आप 1 महीने पढ़ा रहे हैं सर, फिर आप इतनी फीस ले रहे हैं सर, आप हमें 15 दिन पढ़ा रहे हैं सर, सर आप हमें 2 महीने पढ़ा रहे हैं, तो स्टूडेंट्स वैसा कुछ नहीं होता है।
स्टूडेंट जब यहाँ पर कोर्स करेंगे तो स्टूडेंट्स टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि आप जिस भी समय में जुड़ें आपको पूरा कोर्स कराया जाए। तो स्टूडेंट्स फुल कोर्स और आपको स्टूडेंट्स रिवीजन कराया जाए। तो स्टूडेंट्स इसके लिए क्या है हमारे पास में, तो सर आपको पूरी क्लासेस स्टूडेंट्स लाइव मिलेगी। जी हाँ स्टूडेंट्स, दो से तीन घंटे की स्टूडेंट्स आपकी क्या होती है, डेली लाइव क्लासेस चलती है। पूरी स्टूडेंट्स आपको एच डी क्वालिटी में स्टूडेंट्स पूरा का पूरा जो आपका कोर्स है, चाहे स्टूडेंट्स आप उसे बोलें आप पीएटी का कोर्स ले लें या स्टूडेंट्स आप यहाँ पर आपका PVFT का कोर्स ले लें, ठीक है स्टूडेंट्स, या स्टूडेंट्स आप यहाँ पर PNST का कोर्स ले लें या स्टूडेंट्स आप यहाँ पर DAHET का कोर्स ले लें। स्टूडेंट्स सभी कोर्सेज को आपको HD क्वालिटी में लाइव वीडियो लेक्चर दिए जाते हैं। लाइव अलग और स्टूडेंट्स रिकॉर्डेड क्लासेस आपको अलग मिलती है। तो स्टूडेंट्स रिकॉर्डेड क्लासेस स्टूडेंट्स आप मान के चलिए कम से कम स्टूडेंट्स आपकी, ठीक है, चार महीने की क्लासेस होती। चार महीने में स्टूडेंट्स आप किसी कोचिंग में जो ऑफलाइन जाके पढ़ेंगे वो स्टूडेंट्स आपको एक सेकेंड में आपके हाथों में होती सारी क्लासेस। और स्टूडेंट्स टॉपिक बाई टॉपिक जो भी टॉपिक आपको पढ़ना है स्टूडेंट्स आप उस पर क्लिक कीजिए, वो वाला वीडियो आपका चालू हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये सारी फैसिलिटीज आपको दी जाती है, ठीक है। तो आप ये ना सोचें कि स्टूडेंट्स आपकी पंद्रह दिन की क्लास है तो पंद्रह दिन में इतने पैसे क्यों दें हम। तो स्टूडेंट्स सबसे कम फीस है हमारी। तो स्टूडेंट्स आप यदि ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कर सकते हैं स्टूडेंट्स लाइव क्लासेस साथ में स्टूडेंट्स पूरा का पूरा कोर्स आप वीडियो लेक्चर में ले लीजिए। और स्टूडेंट्स यदि आप प्रतिदिन भी यदि पाँच से छः घंटे यदि घर में वीडियो लेक्चर लगा रहे हैं और स्टूडेंट्स दो तीन घंटे यदि आप क्या कर रहे हैं लाइव क्लासेस भी ले रहे हैं, ठीक है, तो students live plus recorded classes आपको दी जाएंगी। Students third number total study material हमारे दिया, द्वारा दिया जाएगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, टोटल स्टडी मटेरियल आपको मिलेगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, टोटल स्टडी का जितना भी मटेरियल है स्टूडेंट्स, पूरी बुक्स, जी हाँ स्टूडेंट्स कोचिंग की बुक्स आपको इसमें मिलेंगी स्टूडेंट्स, बुक्स मिलेंगी। कोचिंग के स्टूडेंट्स आपको इसमें नोट्स मिलेंगे। जी हाँ स्टूडेंट्स, कोचिंग के स्टूडेंट्स आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। यदि आप प्रैक्टिस सेट लगाना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स आपको प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट्स आपको पंद्रह सालों के पूरे पेपर, जी हाँ स्टूडेंट्स पंद्रह साल के पुराने पूरे पेपर स्टूडेंट्स आपको दिए जाएंगे विद सॉल्यूशन के साथ में। जी हाँ स्टूडेंट्स, इसके साथ में स्टूडेंट्स आपको प्रैक्टिस सेट हो गया। जी हाँ स्टूडेंट्स, आपको इसमें टेस्ट सीरीज भी दिया जाएगा और स्टूडेंट्स टेस्ट सीरीज भी आपको क्लासेस में सॉल्व करवाई जाएंगी। तो स्टूडेंट्स आपको इतनी सारी चीज़ें मिलती हैं। तो ये ना सोचें कि दो महीने पढ़ रहे हैं सर इतनी फीस, सर एक महीने पढ़ रहे हैं इतनी फीस। स्टूडेंट्स सबसे कम फीस पूरे एमपी, छत्तीसगढ़ और स्टूडेंट्स मिनिमम स्टूडेंट्स आपके इंडिया में। तो स्टूडेंट्स जितने भी एग्जाम होते हैं बहुत ही कम फीस स्टूडेंट्स ऑनलाइन की है। यदि आप स्टूडेंट्स डेमो क्लास लेना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स आप मुझे डेमो क्लास के लिए nine four zero seven three eight four zero four two पर स्टूडेंट्स अपना नाम, सब्जेक्ट और एड्रेस, जी हाँ स्टूडेंट्स आप मुझे इसमें अपना नाम, आपका स्टूडेंट्स कौन सा सब्जेक्ट रहा है ट्वेल्थ क्लास में वो, और स्टूडेंट्स आप किस जिले से बिलोंग करते हैं, अपना गांव का नाम ना बताएं, शहर का नाम स्टूडेंट्स डायरेक्ट बताएं कि आप कौन से जिले से रहते हैं।
शहर का नाम बताएं। तो स्टूडेंट्स ये आप मुझे सेंड कर सकते हैं व्हाट्सअप पर। और स्टूडेंट्स आप एक दिन की डेमो क्लास फ्री लगाकर देख सकते हैं। यदि आपको क्लासेस पसंद आती है तो स्टूडेंट्स आप ज्वाइन कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स अपना सब्जेक्ट के साथ में आप बताइए कि आपको कौन से एग्जाम की तैयारी करना है। तो स्टूडेंट्स सब्जेक्ट एजी या मैथ्स या बायो और पीएटी PVFT जो भी एग्जाम की आपकी प्रिपरेशन करना है आप स्टूडेंट्स मुझे बता सकते हैं। अब स्टूडेंट्स हम बात करते हैं यहाँ पर सिलेबस की कि स्टूडेंट्स आपका सिलेबस क्या होगा। तो आइए स्टूडेंट्स सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस में स्टूडेंट्स आपको फिजिक्स आएगी। यदि स्टूडेंट्स आपका मैथ्स सब्जेक्ट है तो स्टूडेंट्स आप मैथ्स वाले, ठीक है, फिजिक्स केमिस्ट्री और आपको स्टूडेंट्स मैथ्स पढ़ना होगा। फिजिक्स स्टूडेंट्स आपकी 50 नंबर की, केमिस्ट्री 50 नंबर की और 100 नंबर की मैथ्स आएगी। यही स्टूडेंट्स यदि आप बायोलॉजी की स्टूडेंट्स हैं तो स्टूडेंट्स फिजिक्स 50 की, केमिस्ट्री 50 की और 100 नंबर की आपको बायोलॉजी आएगी। लेकिन स्टूडेंट्स यदि आप मैथ्स और बायो दोनों के बच्चे हैं और आपको लगता है कि हमें मैथ्स बायो से नहीं देना, हमें एग्रीकल्चर बहुत अच्छा लगता है, हमें एग्रीकल्चर से पेपर देना है, तो स्टूडेंट्स मैथ्स बायो वाले बच्चे एग्रीकल्चर सब्जेक्ट को पढ़ के भी पेपर दे सकते हैं। तो फिजिक्स वालों के स्टूडेंट्स ये सिलेबस आएगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद में स्टूडेंट्स यदि हम बात करेंगे, ये स्क्रीनशॉट आप नोट कीजिए, केमिस्ट्री। तो जी हाँ स्टूडेंट्स ये केमिस्ट्री का सिलेबस होगा। स्टूडेंट्स यदि आप केमिस्ट्री की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो केमिस्ट्री लेकर भी आप तैयारी कर सकते हैं एग्जाम की। ये केमिस्ट्री का स्टूडेंट्स आपका सिलेबस होगा। लास्ट ईयर ये सिलेबस स्टूडेंट्स पूछा गया था। सिलेबस में स्टूडेंट्स किसी भी प्रकार का कोई चेंजेस नहीं होता है। हाँ स्टूडेंट्स आप यदि अरिहंत की बुक मार्केट से खरीद कर लाए हैं तो स्टूडेंट्स अरिहंत, यदि स्टूडेंट्स आप मार्केट से अरिहंत की बुक खरीद कर लाए हैं तो स्टूडेंट्स वो एग्रीकल्चर की बुक होती है, मैथ्स बायो की बुक स्टूडेंट्स उसमें आती है। लेकिन स्टूडेंट्स पेपर में आप अरिहंत की बुक पढ़ें या स्टूडेंट्स कोई भी राइटर की बुक पढ़ें, उससे पेपर में स्टूडेंट्स आपको 200 नंबर के पेपर आपका होता है तो स्टूडेंट्स मात्र 50 से 60 नंबर का ही स्टूडेंट्स किसी बुक से आता है। तो स्टूडेंट्स बुक्स ना लें, आप किसी भी कोचिंग के अच्छे से नोट्स लें, उससे स्टडी करें। और स्टूडेंट्स आप ऑनलाइन कोचिंग सबसे बेस्ट है कि आप स्टूडेंट्स ऑनलाइन कोचिंग ज्वाइन कीजिए। कम समय में स्टूडेंट्स ज़्यादा तैयारी दी आपको करना है तो आप स्टूडेंट्स ऑनलाइन कोचिंग आपके लिए एक बेटर ऑप्शन है। ये स्टूडेंट्स आपके मैथ्स का सिलेबस है, तो ये मैथ्स के चैप्टर स्टूडेंट्स आप मैथ्स के चैप्टर देख सकते हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स ये बायोलॉजी वालों का सिलेबस है, यदि आप बायोलॉजी सब्जेक्ट से देना चाहते हैं तो बायोलॉजी सब्जेक्ट से। ये स्टूडेंट्स आपके जूलॉजी का सिलेबस है, तो स्टूडेंट्स ये जूलॉजी का सिलेबस है। स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर वाले यदि बच्चे एग्रीकल्चर से पेपर देते हैं तो स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर वाले बच्चे हों या मैथ्स बायो वाले बच्चे, वो एग्रीकल्चर से पेपर बिल्कुल दे सकते हैं जो उनको ईजी पड़े। तो स्टूडेंट्स आप देख लीजिए ये आपके एग्रीकल्चर का सब्जेक्ट है और ये एग्रीकल्चर की स्टूडेंट्स फिजिक्स है, ये एग्रीकल्चर की स्टूडेंट्स केमिस्ट्री है। इतने चैप्टर एग्रीकल्चर केमिस्ट्री में आएंगे आपको। इसके बाद में स्टूडेंट्स ये एग्रीकल्चर की मैथ्स है, जो छः चैप्टर आपके एग्रीकल्चर मैथ्स में आने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स एग्रीकल्चर में आपको बॉटनी और जूलॉजी के कुछ चैप्टर हैं, पांच चैप्टर, तो स्टूडेंट्स ये रहे। इसके बाद में स्टूडेंट्स आपको क्रॉप प्रोडक्शन और आपको स्टूडेंट्स हॉर्टिकल्चर पढ़ना पड़ता है और स्टूडेंट्स आपको यहाँ पर ठीक है एनिमल हस्बेंड्री भी देखने को मिलेगा। तो स्टूडेंट्स ये आपके क्रॉप के चैप्टर हैं। इसके बाद में स्टूडेंट्स ये आपके एनिमल हस्बेंड्री पशुपालन के स्टूडेंट्स ये टॉपिक हैं, आप देख सकते हैं, नोट डाउन कर लीजिए। तो स्टूडेंट्स इतने टॉपिक आपसे पेपर में पूछे जाते हैं। और स्टूडेंट्स ये एग्रीकल्चर में आर्ट्स एंड साइंस ग्रुप से यदि आप देना चाहते हैं तो स्टूडेंट्स कृषि में आप ये भी टॉपिक से दे सकते हैं पेपर। तो स्टूडेंट्स ये रहा आपका सिलेबस। आई होप स्टूडेंट्स सभी बच्चों को क्लियर हो गया होगा। तो स्टूडेंट्स जो भी बच्चे कोचिंग करना चाहते हैं, अभी भी आपके पास में गोल्डन टाइम है। इस वीडियो को दोस्तों के साथ बिल्कुल शेयर करते जाइए, क्योंकि स्टूडेंट्स जितने ज़्यादा बच्चों को आप ये वीडियो शेयर करेंगे उतनी ज़्यादा उनकी हेल्प होगी। और कम समय बचा हुआ स्टूडेंट्स सभी बच्चे सतर्क हो जाएं, पढ़ाई में स्टूडेंट्स बिल्कुल जोर लगा दीजिए, क्योंकि इस बार नहीं तो फिर कभी नहीं। आप अभी ट्वेल्थ पास आउट हुए हैं, आपके पास में बहुत ज़्यादा एनर्जी है, तो स्टूडेंट्स बिल्कुल जोर लगा के तैयारी कीजिए। कम समय में भी स्टूडेंट्स बिल्कुल जान लगा दीजिए। और स्टूडेंट्स आप यदि पाँच से छः घंटे प्रतिदिन भी यदि पढ़ते हैं अभी, तो स्टूडेंट्स आप एक से डेढ़ महीने में बिल्कुल शानदार तैयारी कर सकते हैं हमारी कोचिंग के द्वारा। तो स्टूडेंट्स अभी भी आपके पास में बहुत समय है, तो स्टूडेंट्स बिल्कुल मन लगा लीजिए, तैयारी कीजिए, हम आपके साथ में हैं। तो स्टूडेंट्स फुल सपोर्ट करेंगे, पूरा आपको HD क्वालिटी में वीडियो लेक्चर प्रोवाइड कराएंगे, लाइव क्लासेस देंगे आपको। तो घर बैठे बैठे स्टूडेंट्स कम समय में शानदार तैयारी कीजिए, बहुत कम फीस है, आप जरूर कांटेक्ट कीजिएगा। तो स्टूडेंट्स मिलेंगे फिर ऐसी ही अन्य वीडियो में, ऐसी ही अन्य अपडेट के साथ में। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Bye bye and take care.